कुप विद अर्चना मोहनी चैनल में आप सभी का स्वागत है कौन कहता है बिना मैदा बिना आटा के ब्रेड या बन नहीं बन सकता है आज मैं मसूर की दाल से बन बना रही हूं सबसे पहले 15 ग्राम अलसी को फ्लेक्सिट को हम महीन पीस लेंगे फिर इसमें यह बदाम भींगा हुआ है जिसको छील लिया है यह 20 बदाम के लगबग है इसको पीसेंगे और यह है मसूर की दाल इसको मैं रात में भींगो दी थी और अभी चान ली हूं यह आधा कप है इसक पीस लेंगे दाल बादाम और फ्लेक्सिट को महीन पीस लिए हैं ग्राइंडर में अब इसमें नमक डालेंगे सबका description में कितना कितना लिए हैं वो मैं दे दूंगे इसमें 30 ml तेल डाले हैं और यह सीलियम हस्क डालते हैं यहसकी सभी मौश्चर को सोक लेता है इसमें रेशा होता है तो सीलियम हस्क को इससब गोल भी बोलते हैं यह कब्ज है या डाइरिया हो या वेट लौस करने में बहुत सायक है, तो बहुत हिल्दी है, एक टी स्पून के लगबर वैनिला एसेंस मिला देते हैं, इसमें मैं 1-4 टी स्पून बेकिंग सोडा डाली हूँ, और यह वैनिगर है, 5 ml वैनिगर डालते हैं, बेकिंग ट्रे में पार्शमन पेपर बिछा दिये हैं, जिसको आयल लग दाली है, और इसके उपर हम बन को शेप दे कर रखते जाते हैं, और एक तरफ हमारा ओविन भी आन है, मैं बन के उपर सफेद तिल डाल रहे हूँ, आपकी मर्जी, आप काला तिल भी डाल सकते हैं, सनफ्लावर सीड हो, या पंपकिन सीड हो, कुछ भी डाल सकते हैं, गरम ह गया है, इसको ओविन में रख देते हैं, 25 मिनट के लिए, बन को बेख होने में 30 मिनट लगा, बेख होने के बाद इसको बाहर निकालके, इसके उपरी सर्फेस पे ओयल लगा दिये, जिससे की ये मॉइस्टर बना रहे हैं, और इसको धाक के 10 मिनट के लिए रख दिये, बहुत सॉफ्ट है, यह मैदा और आटे के बन के समान तो नहीं है, लेकिन यह बहुत हेल्दी है, इसके इतने फैदे हैं कि इसको उसके संग कंपेरिजन किया ही नहीं जा सकता है, यह वेट लॉस में बहुत फैदा करेगा, और प्लस इसको अगर एक बार सुबह खा लेते ह एक बन इतनी वेजिटेबल है, वेजिटेबल लगा के मियोनीज, चट्नी लगा कर खा लेते हैं, तो आपका बहुत देर तक पेट भरा भरा सा रहता है, एक लियर हरी चट्नी लगाते हैं, फिर प्याज, टमाटर, खीरा और शिम्ला मिल्स इसके उपर लगा देते हैं टिक्की के उपर थोड़ा हरी चट्नी लगा देते हैं, मियोनीज लगा देते हैं और इस बर्गर को आप जितने सलाद सबजी के संग, हरी सबजी के संग खाएंगे, उतना ही ये टेस्टी लगेगा और ये जो मियोनीज है, ये घर में खुटका बनाया हुआ है, बहुत हिल्दी है, इसका लिंक भी मैं आपको इसमें डाल दूँगी और ये बहुत दिन तक तो नहीं रखा जा सकता है, फ्रीज में आप दो-तीन दिन तक रखेगे, रखेए उसके बाद फिर नया ताजा बना लीजिए, जैसे हरी चट्नी आप ताजी-ताजी बनाते हैं, क्योंकि बहुत पुरानी चट्नी में वो स्वाद नहीं रहता है, जो तो ताजी-ताजी चट्नी में रहता है, यह बर्गर बनकर तयार है, और इसको अभी इंज्वाई करेंगे, तो अगर आपको अच्छा लगा, तो आप इसको बनाईए, खाईए, अपने परिवार में खिलाईए, और मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प अन्यवाद